सात्यों इस वीडियो को शुरू करने से पहले ही मैं आप सभी से एक request करना चाता हूँ वो request ये है कि इस वीडियो को पुरा देखिए, अंतक देखिए क्योंकि ये वीडियो आप और सिर्फ आप के लिए डिजाइन की गई है आपके मतलब की information आजके इस वीडियो में लेके आया हूँ ये वीडियो पुरा देखने के बाद आप जरूर कहेंगे वाउ क्योंकि एक ऐसी information जो कहीं नहीं कहीं आपके मतलब की होगी उन सभी strand के लिए जो UPC की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों आपको पता है UPC is one of the toughest examination और हर साल लाखों strand में appear होते हैं लेकिन बहुत कमी ऐसे भागशाली strand होते हैं जो UPC क्लियर करते हैं लेकिन वैसे strand जो क्लियर नहीं कर पाते हैं उनका क्या हाँ मलब वो second attempt पे जाते हैं ठर्ट attempt भी देते हैं लेकिन कई ऐसे strand होते हैं जिनका आप पूरी attempt देने के बावजुद UPC क्लियर नहीं होता है तो फिर क्या करेंगे UPC यानि Civil Services की सबसे बड़ी side effect यह है कि अगर UPC नहीं तो क्या UPC नहीं तो क्या तो दोस्तों एक backup plan आपकी होनी बहुत ज़री है अगर आप UPC की तैयारी कर रहे हैं तो एक backup plan लेकर चलिए otherwise आपको problem आ सकती है मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ लेकिन सचाई बता रहा हूँ ground reality बता रहा हूँ क्योंकि I am just trying to put my leg in your shoes मैं आपकी तरह सोजना चाता हूँ आपकी तरह समझना चाता हूँ आपके दिमाग में जहन में जो बात चलती है मुझे पता है आप क्या सुझते हैं तो आपकी इनी problem को समझते हूँ आपकी इनी tension को समझते हूँ ये video बना रहा हूँ और कोशिश करूँगा दोस्तों कि आपकी इस problem को इस tension को कुछ हद तक कम कर सूँँ इस video के मादे हम से जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों यूपेसी आप यूपेसी मलब यूपेसी थूजो आपके civil services examination होती है उसमें IS, IFS, IRS जैसी का position मिलती है इसके लावा और भी 20 बायस होंगे मलब टोटल 24 position होती है basis of your rank basis of your जो cadre मिलती है इसके अलावा भी बहुत सारे competition करवाती है लेकिन मैं यूपेसी civil services बात कर रहा हूँ यूपेसी civil services में 24 ऐसे position होते हैं कि अगर आप civil services निकालते हैं तो आपको IS, IFS, IRS जैसी तमाम 24 position कोई भी मिल सकती है लेकिन दोस्तों अगर civil services आपने नहीं निकाला तो क्या करेंगे तो यूपेसी civil services के अलावा भी बहुत सारे competition कराती है ठीक है जिसके बार में मैं आज आपको बताऊंगा यानि आप यूपेसी के तयारी करते हुए CSE तो देही रहे हैं civil services गाम जलिए इसके अलावा भी और competence दे सकते हैं ताकि आप ensure कर सकें कि अगर आप civil services नहीं लिकाला पारे है तो at least वो का position तो निकाले और वो भी बहुती repeated और gazetted position होती है जिसके बार में आज मैं बताऊंगा तो मैं यह कहना चाहरा हूँ दोस्तों की backup plan आपकी बहुत जरूरी होनी वाली तो मैं चाहरा हूँ कि आपको बहुत सारे option दे दूँ इस वीडियो माले में से बहुत सारे option बता दूँ ताकि आप हर तरफ हाथ मारे हैं हर तरफ आप अपने approach बना रहे हैं आप UPC तयारी केजिए तो आपके यह competition भी clear हो सकते हैं थोड़ी बहुत change अगर आप कर लें preparation में तो तो पहला है दोस्तो RBI grade यह बहुत अच्छी RBI grade में जो senior manager होते हैं जो एक graduated officer होते है RBI में उनकी position आपको मिलती है एक अच्छी position मिलती है तो RBI grade के पोस्ट के लिए अभी apply कर सकते हैं उसके बाद है UPC EPFO EPFO AOEO जो की एक बहुत अच्छी position आती है यह UPC conduct कराती है दोस्तों यानि enforcement officer जो होते हैं उनकी position मिलती है UPC EPFO के थुरू और यह बहुत ही graduated बहुत ही अच्छी position होती है जो की काफी काफी student यहाँ पे हैं जिनको मैं जानता हूँ और एक अच्छी position यहाँ मिल जाती है तो RBI grade के बाद दोस्तों UPC EPFO हो गया उसके बाद मैं बात करूँगा IB, Intelligence Bureau Intelligence Bureau वैसे तो दोस्तों यह UPC में नहीं आता है Home Affairs, Ministers को conduct करती है लेकिन UPC की जो आप profession कर रहे है जितनी भी general studies वगरा पढ़ेंगा सारी चीज़ें आपकी IB की जो आप test देंगे उसी में आ जाएगा तो UPC की तैयारी करते हुए आप Intelligence Bureau की जो test होती है Intelligence Bureau में जो position निकलती है उसके लिए अपलाए कर सकते है दोस्तो आर्बाइगरेड हो गया UPC EPFA हो गया उसके बाद Intelligence Bureau उसके बाद है दोस्तो CAPF Central Armed Police Force Examination जिसके अंदर आता है BSF, CRPF, SSP, CISF, ITBP ये सारे इसमें Assistant Commander आप बनते हैं इसमें आप Assistant Commander बनते हैं ये भी UPC कंडक्ट करता है और ये एक बहुत अच्छी रिपेटेड पोजिशन मानी जाती है Defense में जो हमारी Security है उसमें बहुत अच्छी पोजिशन इसमें आपका Assistant Commander की Post मिलती है तो ये एक बहुत अच्छी पोजिशन है उसके बाद दोस्तो State Level पर होता है RO और ARO यानि जो State Level पर होता है इसमें ARO यानि Assistant Review Officer RO Review Officer ये State Level पर होता है जिसके लिए आप ट्राइ कर सकते हैं उसके अलावाद दोस्तो है State PCS जो आप सभी को बता है State PCS जदने भी State है हर State के अपनी एक Civil Services होती है तो State PCS के थुरूबी आप अपने लग आजमाज सकते हैं वहाँ भी आप ट्राइ कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों वो है SSC CGL देखिए SSC CGL थोड़ा से डिफरेंट हो जाता है और ये SSC तुरू हो रहा है लेकिन जो आप तयारी कर रहे हैं UPC कि कहीं कहीं ये connected है वहाँ पर भी थोड़ी से सिलेवा से अलग है वैसे स्रंड जो reasoning mathematics वगरा में जादा इंट्रेस्टर तो SSC की SSC CGL में भी आप जहें ट्राइ कर सकते हैं देखिए कहने मलब ये है कि UPC through जो भी आपको position मिलेगी चाहे आपके central secretaryate में हो या फिर state secretaryate में हो या administrative department में हो उसमें जो आपके assistant बनते हैं आपके नीचे जो position होती है वो SSC CGL क्लियर करके ही इस्रंड वहाँ जाते हैं तो अगर आप assistant किसी के बनते हैं तो कल को आप जो एक position UPC through मिलती है किसी aspirant को वो उस position पे भी आप जा सकते हैं UPC निकाल लेते हैं उनकी तो बाती है लेकिन जो बच्चे नहीं लिकाल पाते हैं इसका मतलब यह नहीं कि आपको knowledge नहीं है आपको knowledge है लेकिन luck की बात है आपके UPC clear नहीं हुए तो आपकी जो expertise है आपकी जो knowledge है उसको आप दूसरे competition निकाल सकते हैं इसी लेवल की चल रही है यानि UPC की तैयारी करते हुए आप जो है RBI grade के position उसको लिकाल सकते हैं UPC EPFO निकाल सकते हैं intelligence bureau की competition लिकाल सकते हैं assistant commander बन सकते हैं आप CAPF में इसके अलावद दो RO, AR हो गया है उसके बाद SSE, CGL हो गया है और सारे state PCS हो गए ये एक आपके पास एक broad opportunity है आप सभी के पास और आप सभी को इन सभी opportunity का फायदा उठाना चाहिए आप अपने carrier को ensure कीजिए कि कहीं कहीं आपकी position set हो जाए देखिए अगर आप UPC तैयारे कर रहे हैं अगर आप state PCS या जो भी मैंने बताया उसमें से कोई भी एक position आपको मिल जाती है एक बार आप set कर जाएए एक बार आपका जो है एक carrier को लेके जो आपकी टेंसर चल भी वो अगर पूरी हो जाए आप इसको भी clear कर सकते हैं और यह कहने कर यूपेसी से थुदा नीचे ही है इसको पोजिशन इनके question के pattern यूपेसी से कमी होते हैं यूपेसी तो बहुत tough competition है तो उसके अंदर आती यह सारी चीज़े जब आपको एक backup plan मिल जाएगा तो आपको एक automatically confidence पैदा होगी और आप यूपेसी की तैयारी खुल के कर सकते हैं और ऐसा काफी strength करते हैं दोस्तो ऐसा काफी strength करते हैं मैं फिर से बतानी कोश कर रहा है यूपेसी की तैयारी करते हुए इन सब competition को भी लेकर चलिए इसमें से कोई ने कोई आपको मिल जाएगा आपको बहुत सारी opportunity तैयार रखनी चाहिए सिर्फ एक यूपेसी पे आप dependent ना रहें और अगर आप ऐसा कर रहेंगे तो दोस्तो आप धियान रखिए इस बातों की आपकी जो backup plan की जो problem है issue है और आपने केरियर को लिके आप खुद को ensure कर सकते हैं कि आपको क्या करना है तो ये वीडियो आप सभी के लिए थी dedicated वीडियो थी आप सभी यूपेसी आइसपरेंट के लिए और हमें उमीद है कि आपको ये वीडियो जो बनाया मैंने इससे दी गए information बहुत जादा पसंद आये होगी इसके अलावे भी अगर आपको लगता है कि इसके अलावा और बहुत सारे इस्ट्रेंट है जो इन सब भी competition की तैयार कर सकते हैं जो इस लिस्ट में नहीं है तो आप हमें इस वीडियो को डिस्क्रेशन जरूर लिखिए और ताकि मैं फिर से एक नहीं वीडियो बनाऊंगा इस वीडियो को लाइक कीजे शेर कीजे हमें सपोर्ट कीजे हमारे चैनल को ग्रोथ के लिए हमारे टेलिग्राम से जुड़ी है क्योंकि बहुत सारे ऐसी इन्फरमेशन होती है जिसका वीडियो नहीं मनाते उससे हम टेलिग्राम पे शेर करते हैं टेलिग्राम पे एवरी म